नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं अजय ब्रह्मात्मज। आज आपसे एक सवाल है, क्या 27 जुलाई को जब अक्षय कुमार की फिल्म Bellbottom सिनेमाघरों में रिलीज होगी तो क्या आप देखने जाएंगे? अगर हाँ तो क्यों जाएंगे, अगर ना तो क्यों जाएंगे? निश्चित रूप से आपके शहर की स्थिति, वहाँ कोरोना की क्या स्थिति है, वहाँ लॉकडाउन के बाद की स्थिति में कितना बदलाव आया है, अनलॉक की प्रक्रिया कितनी तेज़ी से आगे बढ़ी है, इस पर सारा निर्भर करता है। लेकिन क्या सिनेमा घरों में जाने का साहस देश का आम नागरिक जो बहुत ही सहमा हुआ, डरा हुआ है और जिसके आसपास का कोई ना कोई परिचित, कोई मित्र, कोई रिश्तेदार, कोई दोस्त गुजर चुका है, क्या वह इतनी हिम्मत कर पाएगा कि वह सिनेमा घर के बंद माहौल में जाकर के फिल्म देखे? सिनेमा घर के खुलने से मुझे कोई आपत्ति नहीं है। सिनेमा घर खुलने चाहिए, क्योंकि सिनेमा घर खुलता है और सिनेमा घरों में फिल्में लगती हैं तो न सिर्फ फिल्मों का कारोबार होता है, न सिर्फ कलाकारों और तकनीशियनों का फ़ायदा होता है, न सिर्फ निर्माता निर्देशक की गाड़ी चलती है, बल्कि सिनेमा घरों के खुलने से अनेक रोजगार सक्रिय हो जाते हैं, अनेक बेरोजगारों को काम मिल जाता है। और अभी जब सिनेमा घर बंद हैं तो हम सभी जानते हैं कि सिनेमा घर के आसपास के धंधा करने वाले सभी परेशान हैं, सभी के घर में हो सकता है कि परेशानियां हों। ऐसी स्थिति में हम भी चाहते हैं और आप भी चाहते हैं और पूरा देश चाहता है कि जल्दी से जल्दी सिनेमाघर खुले, ताकि यह जो सूखा पड़ा है, मनोरंजन का प्रवाह रुक गया है, वह एक नहर के जरिए हमें मिल रहा है। ओटीटी नहर है और सिनेमा एक नदी है। नहर का पानी पर्याप्त नहीं है, हाँ बारिश नहीं होने पर उससे सिंचाई ज़रूर हो जाती है, लेकिन बारिश और सावन तो फिल्मों के रिलीज़ के बाद ही आता है। तो मेरा ये मानना है कि आप देखें और तय करें कि क्या होगा क्या नहीं होगा। फिलहाल अक्षय कुमार की हिम्मत की मैं तारीफ़ करूंगा और उनके प्रोड्यूसर वासु भगनानी और JackkyBhagnani की, कि उन लोगों ने अपनी फिल्म रिलीज़ करने की हिम्मत दिखाई है और उन्होंने एक तारीख की घोषणा कर दी है 27 जुलाई को। अगर इस फिल्म को दर्शक मिलते हैं या उसके पहले ही हो सकता है कि बहुत सारे निर्माता अपनी फिल्मों की घोषणा करें, दो बहुप्रतीक्षित फ़िल्में हो गई हैं, जिनकी रिलीज़ की बार बार घोषणाएँ हुई और बार बार उसे रद्द किया गया। वो है सूर्यवंशी और 83 सूर्यवंशी फिर से अक्षय कुमार की फ़िल्म है और 83 में रणवीर सिंह हैं। फरवरी महीने में जब लग रहा था कि सब कुछ सामान्य हो जाएगा, तब लगभग 30-40 फ़िल्मों की रिलीज़ की तारीखें आ गई थी। लेकिन उसके बाद अप्रैल से जब स्थिति बिगड़नी शुरू हुई तो एक एक कर सब तारीखें रद्द हो गई, क्योंकि महाराष्ट्र और दिल्ली में सिनेमाघर बंद हो गए। मैं इस बात पर फिर से ज़ोर डालना चाहूँगा कि जब तक महाराष्ट्र, दिल्ली और बेंगलुरु, नोट कर लें बेंगलुरु भी, में स्थिति सामान्य नहीं होती है, वहाँ के सिनेमाघर नहीं खुलते हैं, तब तक निर्माताओं को भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है अपनी फ़िल्में रिलीज़ करने पर। ओवरसीज़ के दम पर, विदेशों में फ़िल्म रिलीज़ करने के दम पर आप हिम्मत नहीं कर सकते। हमने राधे का हश्र देखा। राधे विदेशों में थिएटर में रिलीज़ हुई थी, लेकिन उसका कलेक्शन सलमान खान की दूसरी फ़िल्मों की तुलना में कितना कम रहा। तो अभी विदेशों में भी थिएटर जाने वालों की संख्या उस अनुपात में नहीं बढ़ी है जैसी उम्मीद की जा रही थी। भारत में तो अभी आशंका ही है कि 27 जुलाई तक देश की हालत ऐसी हो जाएगी जहाँ थिएटर और मॉल खुल सकें। मैं फिर से दोहरा रहा हूँ कि मैं खुद इच्छुक हूँ और इस बात को भी स्वीकार करता हूँ कि ओटीटी अब एक सच्चाई है। हमें दोनों के सहअस्तित्व में रहना है, दोनों को एग्जिस्ट करें और साथ साथ चलें ताकि दर्शकों का भी फ़ायदा हो, निर्माता निर्देशकों का भी फ़ायदा हो, कलाकारों का भी फ़ायदा हो और फ़िल्म के धंधे से जुड़े तमाम लोगों का फ़ायदा हो। तो आज यही बात करनी थी। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद।